हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। गाइज एक क्रंचर्स है, काफ़ी फेमस क्रंचर्स है, उनको मैं कंग्रेचुलेशन बोलना चाहती हूँ। उन्होंने वाईटी की इनकम से अपना New Home ले लिया है और बहुत से लोग बोल रहे हैं कि वो रेंट पे है या उनका है, तो Crunchers से पूछोगे तो वो तो अभी आपको नहीं डिक्लेयर करेंगे। तो मैं आपको बताती हूँ, वो रेंट का होम नहीं है, वो उन्होंने खुद परचेज़ किया है। और गाइज़ आप लोगों की मेहनत रंग लाई, आप लोग इतने व्यूज़ देते हो, इतने व्यूज़ देते हो। अंजलि ढाका के जितने भी सब्सक्राइबर हैं उनको भी उनको भी कॉन्ग्रेचुलेशन बोलती हूँ, क्योंकि उनकी वजह से आज वो अप-, अपना घर ले पाई हैं। क्योंकि आप लोग अच्छे व्यूज़ दोगे तभी तो वाईटी को फ़ायदा होगा और वाईटी कुछ परसेंट Crunchers को, अ, पेमेंट करते हैं। हम जो, हम जिसकी भी वीडियो देखते हैं, जैसे अंजलि ढाका के 65 के 23 के लोग वीडियो देखते हैं, तो कितना अपना नेट यूज़ करते हैं, वो सारा पैसा वाईटी पे जाता है और वाईटी से कुछ परसेंट इन Crunchers को मिलता है। तो आप ये देखो, यूट्यूब किसी को अपनी पॉकेट मनी से कुछ नहीं देता है, ठीक है। आप लोग जितने व्यूज़ बढ़ाते हो तो आप अपना नेट खर्च करते हो, तो आपका जो नेट खर्च होता है उससे यूट्यूब को फ़ायदा होता है और यूट्यूब के जरिए इन लोगों को पैसा जाता है। तो ये आप लोगों की वजह से, आप लोगों के पैसे से उसका घर हो पाया है आज। तभी तो बोलते हैं कि वाईटी फैमिली, वाईटी फैमिली। अगर उसको व्यूज़ नहीं मिलेंगे तो क्या फ़ायदा, इतने सब्सक्राइबर होने का कोई फ़ायदा नहीं है। मेन होता है वाईटी पे व्यूज़। अगर आपके व्यूज़ अच्छे हैं तो आपकी इनकम अच्छी होगी। अगर आपकी स-, आपके सब्सक्राइबर काफ़ी ग्रो हो रहे हैं और व्यूज़ ही नहीं है तो आपको कोई इनकम नहीं होगा। ये सब व्यूज़ का खेल है। किसी ने पूछा कि आपने बालकोनी में क्यों रखा, तो उसने बोला कि आज मुझे अच्छा लग रहा है कि मैं बालकोनी में बैठ के सारे स्टॉक की वीडियो दिखाऊं और थोड़ा सा इनके अंदर धूप लगाऊं क्योंकि थोड़ी स्मेल हो गई है। वो भी झूठ बोला उसने अपनी वाईटी फैमिली को, क्योंकि वो घर शिफ्ट करी थी उसी टाइम सारा स्टॉकों के डब्बे उसने बालकोनी में सजाए हुए थे। तब तो हमने भी सोचा चलो हो सकता है, लेकिन हमें क्या पता। तो वो भी अपनी फैमिली को झूठ बोला। यार अपनी फैमिली से कोई झूठ बोलता है? और ऐसे लोगों को इतना सपोर्ट कर दिया, इतना सपोर्ट कर दिया, देखो आज उसका अपना घर हो गया। वाह कितनी अच्छी फैमिली है उसकी, बहुत अच्छी फैमिली है, सबका बेवकूफ़ बनाती रहती है। और वाईटी फैमिली, वाईटी फैमिली, और, और लोग हैं बेचारे मिट्टी खा रहे हैं, हकीकत बताते हैं और उनका कुछ ना हो रहा। तो गाइज ये एक छोटी सी वीडियो मैंने इसलिए बनाई है, अंजलि ढाका के जितने भी सब्सक्राइबर हैं ना, वो नहीं बताएगी अभी, वो अभी क्लियर नहीं करेगी। अब इसके 2-3 गोल और हैं, एक गोल कंप्लीट हो गया, वो रेंट के घर से अपने घर में शिफ्ट हो गई है, उसने अपना घर खरीदा है। 2 साल से वाईटी पे जो उसने इनकम की है उसका आज आप लोगों के सामने है, ठीक है। और ये अपने मुंह से कभी नहीं बोलेगी, वो बोलेगी हाँ रेंट का है, क्योंकि अभी वो बताना ठीक नहीं समझ रही है, क्योंकि काफ़ी लोग उसके पीछे पड़े हुए हैं, अंधेरे में रखेगी। वो ये बताएगी कि ये रेंट का है, रेंट का है, लेकिन वो गाइस रेंट का नहीं है, उसने खुद परचेज कर लिया वाईटी से इनकम करके, ठीक है। और रेंट वाला होम आपने देख ही लिया था, तो वो काफ़ी टाइम से प्लान कर रही थी, दो तीन साल से वो वाईटी पे है और इतनी इनकम वो धीरे धीरे जमा करते करते आज उसने अपना फ्लैट ले लिया है। काफ़ी टाइम से वाईटी पे है, तो वाईटी पे इतने टाइम से आके इतने केजी मिट्टी उसने खा खा के दिखाई है दो तीन साल से, तो क्या वो अब घर नहीं लेगी? तो कहाँ गया वो पैसा, कहाँ लगाया वो पैसा? कहीं तो लगाएगी। वीडियो डाल रही है दिन रात दिन रात, तो कुछ तो गोल था, एक गोल तो कंप्लीट कर ही लिया। सेकंड गोल हो सकता है उनके घर जल्दी से गाड़ी भी आ जाए, क्योंकि बाइक पे दो बच्चों को लेना, इधर जाना उधर जाना, उसको प्रॉब्लम होती है। आप तो देखते हो उसके फैमिली ब्लॉग में देखते हो ना, बाइक पे हर जगह जाना, ठंडी के मौसम, गर्मी का मौसम, बारिश का मौसम, तो हो सकता है अब जल्दी से गाड़ी भी आ जाए। तो ये Crunchers इतने बदमाश हैं, ये कभी नहीं बोलेंगे अपने मुंह से कि हमारी वाईटी की इनकम से ए, हमने ये खरीदा, ये कभी नहीं बताएंगे, क्योंकि कहीं आप लोग भाग ना जाओ, आप लोगों की वजह से तो ये सब हो रहा है। आप लोग अपना नेट खर्च करते हो तो इन्हें बेनिफिट है ना, आप लोगों को क्या मिला? मैं तो पूछना चाहती हूँ ना, आप लोगों को क्या मिला? और वो क्यों बताएगी कि मैंने खरीद लिया? क्योंकि आप लोगों के यहाँ हड़कंप मच जाएगा, ठीक है, इसीलिए कोई नहीं बताएगा आप लोगों को। आप लोग सोचेंगे यार हम आ, मतलब इतनी इनकम होती है, ये, ये New Home लिया है उन्होंने, वो रेंट का नहीं है, वो अभी क्लियर नहीं करेगी क्योंकि चैनल के पीछे बहुत लोग पड़े हुए हैं, तो कहीं और न्यू वीडियो ना बना दे लोग बाग। वो सोच समझ के गेम खेलती है, आप लोगों को पता ही है। लेकिन मेरे को एक चीज़ अच्छी नहीं लगी, जिसको बोलती है मेरी वाईटी फैमिली, मेरी वाईटी फैमिली, वाईटी फैमिली को हमेशा झूठ बोला है इस मैम ने, हमेशा झूठ बोला है। उन्होंने बोला था दो दिन के लिए मैं ससुराल में जाऊंगी, कुछ इमरजेंसी हो गई है, मैं वहाँ बिल्कुल वीडियो नहीं बना पाऊंगी, मैं बड़ी बहू हूँ, मेरी कुछ जिम्मेवारियाँ हैं और जिम्मेवारियाँ निभाने जाना है, प्लीज़ गाइस। वो कहीं नहीं गई, वो घर शिफ्ट कर रही थी अपना। आप लोगों को बेवकूफ़ बनाया, और किसको बेवकूफ़ बनाया? अपनी वाईटी फैमिली को, जो दिन रात वीडियो देख देख के कमाई इसकी हो रही है जिन लोगों के थ्रू, उन्हीं को बेवकूफ़ बनाया। उसको अपना घर शिफ्ट करना था। तो आप देखो उसके व्यूज़ देखो, थर्टी फाइव के, सिक्सटी फाइव के कितने कितने व्यूज़ मिलते हैं, मतलब कितना नेट खर्च होता है जिससे कि वाईटी को फ़ायदा होता है और वाईटी कुछ परसेंट इनको पेमेंट करती है। सारा व्यूज़ का खेल है।
व्यूज़ का खेल है, इसीलिए उसका एक गोल पूरा हो गया, अपना होम ले लिया उसने न्यू, अब सेकंड गोल उसका क्या है और देखना। और वो कभी नहीं बताएगी आपको कि मैंने ले लिया। हो सकता है सेकंड उसका गाड़ी लेने का प्लान हो, क्योंकि आप जानते हो दो बच्चों के साथ बाइक पे इधर उधर जाना कितना मुश्किल होता है, ठीक है? तो हो सकता है नेक्स्ट प्लान इसका यही हो। तो गाइज कितना झूठ बोलती है, खुद का है और बोलती है मैं रेंट पे हूँ। कोई रेंट का नहीं है, रेंट के मकान पे उसने कभी एक रुपया नहीं लगाया। सब लोगों ने उसको टोल किया था कि इतना गंदा है, इतना गंदा है। ठीक है गाइस, तो एक छोटी सी वीडियो बनाई है, तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और दिमाग, आंख और कान खोल के इन लोगों की वीडियो देखा करो। मिट्टी खा खा के देखो कितना ग्रो हो गई है और दो साल से बहुत अच्छी इनकम करी है, उसका नतीजा आप लोगों के सामने है। और इस अंजलि ढाका की इसमें कोई मेहनत नहीं है, मेन मेहनत उनके सब्सक्राइबर की है जितन जिन्होंने इतनी वीडियो देख देख के व्यूज़ दिए हैं और जिस व्यूज़ की वजह से उसको डॉलर मिले हैं और उसने अपना घर ले लिया। तो भैया अब तो Crunchers पैदा और ज़्यादा और तेज़ी से होंगे, ठीक है। और अब आप देख लो। तो गाइज बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।